हेलो फ्रेंड्स, चलिए आज और कुछ बनाते हैं। देखिए, पहले वीडियो में मैंने जो स्नैक बनाया था उसका क्ले मैंने मिक्स किया है। देखिए, मिक्स क्ले से कितना सुंदर और अट्रैक्टिव सांप बनता है, तैयार होता है, वो आपको मैं दिखाती हूँ। पहले ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा। जो भी, जो मैंने पहले वीडियो में स्नैक बनाया था वो क्ले मैंने देखिए मिक्स किया है और उसको पतला सा बेल दीजिए। एक साइड मोटा होना चाहिए और जो सांप का पूंछ होगा वो पतला साइड होना चाहिए। इस तरह से आप इसको थोड़ा सा लंबा बेल दीजिए। ये देखिए इस तरह से। और जब इसको बेल के हो जाए तो सिर वाले हिस्से को आप उंगलियों और अंगूठे से इस तरह से प्रेस कर दीजिए, जिससे कि सांप का फन तैयार हो जाएगा। ये देखिए, सांप का जब मुंह तैयार हो जाए इसके बाद हम क्या करेंगे, उसका जहरीला रेड कलर का फन बनाएंगे, जिससे कि इसका लुक और भी अच्छा आ जाएगा। इसके लिए क्या कीजिए, थोड़ा सा क्ले लीजिए और इसको डबल फोल्ड करके बहुत पतला बेल के फिर डबल फोल्ड कर दीजिए। और जैसा आपको पतला मोटा चाहिए वैसा सांप का फन बना दीजिए इस तरह से। और थोड़ा सा ब्लैक क्ले लेते हुए इसके मुंह के इधर चिपका दीजिए। ये एक और तरीका है इसको, इसके फन को अलग से चिपकाने के लिए। ये देखिए इस तरह से, जैसे आपको छोटा बड़ा फन चाहिए उस हिसाब से आप जो रेड वाला क्ले है वो पतला सा बेल के लगा दीजिए। जब इतना हो जाए तो वाइट कलर की छोटी छोटी बॉल्स बनाइए, वो सांप की आंखों के लिए होगी। जबकि मैं बता देती हूँ कि सांप की आंखें नहीं होती हैं, लेकिन हम जो भी कुछ ड्राइंग या फिर ऐसे कुछ क्ले से आर्ट करते हैं तो उसमें दर्शाते ज़रूर हैं, क्योंकि इससे उसका लुक बहुत अच्छा आता है। जब ये छोटी छोटी आंखें हो जाए तो ये देखिए सांप के इधर लगा दीजिए। आप सांप के ये नाक ही समझ लीजिए। ये देखिए अब इसको हम सांप को रखते हैं। इसके लिए जो जो सांप का पूंछ है उसको बहुत अच्छे से रखिए आप, थोड़ा सा राउंड करके, जिससे कि इसको बिठा के रखने में इसका जो फिनिशिंग है देखने में रियल आएगा। ये देखिए जब ये हो जाए तो हमारा आज का हम स्नैक डिज़ाइन शुरू करते हैं। इसके लिए मैंने तीन कलर लिए हैं, ग्रीन कलर, येलो कलर और हल्का सा ब्लैक कलर। ये देखिए तीनों कलर को पतला सा बेल के लंबा बेल दीजिए और इन तीनों का मुंह चिपका दीजिए। और इसके बाद इन तीनों को इस तरह से गूंथते जाएंगे जैसे कि बालों की चोटी हो, उस तरह से एक दूसरे से लपेटते हुए पूरा चोटी की तरह इसको एंडिंग तक गूंथेंगे। जब ये गूंथ के हो जाए, ये देखिए इस तरह से एक दूसरे के नीचे पलटते हुए, अगर आपको छोटी गुथनी नहीं आती है तो आप सभी कलर्स को वन बाय वन एक दूसरे के ऊपर नीचे लपेटते जाइए। ये देखिए थोड़ा सा मुंह मैंने डबल कर दिया है ऊपर से, क्योंकि वो सांप के मुंह के लिए थोड़ा मोटा साइज चाहिए क्ले का। इस तरह से अभी हल्के हाथों से इसको रोटेट करते जाइए, जिससे कि सारी क्ले एक दूसरे से मिलके अच्छा कलर आएगा। हर सबका कलर थोड़ा थोड़ा सब कलर आएगा तो जो येलो ग्रीन कलर का जो स्नैक होता है एकदम जहरीला वैसा सांप बन के तैयार हो जाएगा। इसके फेस को थोड़ा सा फोल्ड करके फिर दोनों उंगलियों और अंगूठे की सहायता से इस तरह से प्रेस कीजिए जैसा वीडियो में दिखाया गया है। और थोड़ा सा गोला लीजिए ब्लैक कलर का ये क्ले का, उसको भी इस तरह से रख के वापस प्रेस कीजिए, जिससे कि जो सांप के फन का जो बीच का हिस्सा है वो गहरा ब्लैक कलर का हो, जहरीले नाक जैसा। ये देखिए, इसके बाद क्या कीजिए, इसका जो फन बनाएंगे इसके लिए रेड कलर का क्ले का थोड़ा सा पतला बेल लीजिए और उसको बीच में से कट कर दीजिए ये इस तरह से, और थोड़ा सा ब्लैक क्ले लगाते हुए इसके नीचे फन की ओर चिपका देंगे। ये देखिए, जब ये चिपका के हो जाए, ये देखिए इस तरह से, और जैसा आपको फन चाहिए उस हिसाब से इसको रखिए। और अभी सांप को हम अच्छे से उसकी पूंछ को थोड़ा रोटेट करते हुए इस तरह से इसको बिठा देंगे। ये देखिए, इसके फेस को ये इस तरह से बिठाइए। जब ये बिठा के हो जाए तो हम छोटे-छोटे वाइट बॉल और ब्लैक बॉल बनाएंगे, जिससे कि इसकी आंखें बनेंगी सांप की और बहुत अच्छा लुक आएगा इसका। ये देखिए, बहुत छोटी-छोटी बॉल्स बनानी है क्योंकि हमने सांप बहुत छोटे-छोटे होते हैं ना, और क्ले से हम छोटे साइज ही बनाते हैं इसीलिए। ये देखिए, जब इस तरह से बना के हो जाए तो इस पर ये चिपका दीजिए। ये देखिए, जब चिपका के हो जाए तो देखिए कितना सुंदर लुक आ रहा है हमारा डबल अटैक है सांपों का, दोनों का कितना सुंदर लुक आ रहा है, एकदम रियल सांप लग रहे हैं। ये देखिए जो मैंने मिक्स क्ले से करके बनाया, और ये देखिए ग्रीन ब्लैक एंड येलो का कॉम्बिनेशन, क्या जहरीला सांप लग रहा है, देख के ही डर लग रहा है। मैं आपको इन सबको पत्तों पे ये ट्री की टहनी या जो भी है उस पे रख के आपको बताती हूँ, आप पहचान नहीं पाएंगे पत्तों के बीच में। ये दूसरा वाला जो सांप मैंने बनाया है पत्तों के बीच में पहचानना मुश्किल हो जाएगा। ये देखिए, आप भी वीडियो में देखिए और पहचानने की कोशिश कीजिए कि इस टहनी के ऊपर हरे हरे पत्तों के बीच में ये पीला हरा सांप कितना सुंदर लुक आ रहा है इसका। वाह, आप सब बनाएं, अपने बच्चों को सिखाएं और बच्चों को भी बनाने को बोले। Thank you so much.